तो दोस्तों कैसे हो आप लोग आसा करता हूं बड़ी आगदम जखास होगे तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बात क्या करने वाले हैं आज के इस वीडियो में आपको एक प्लान बना करके दिखाऊंगा और इस प्लान को बनाते समय जितने भी स्टेफ फालो तो complete यह पुरा फ्लोर प्लान का होने वाला एप वीडियो तो लेस्ट रिस्टाट कर लेते हैं वीडियो को और जानते हैं कैसे बनता है हमारा प्लान Rabbit में आने के बाद मैं अपना एक template चूज कर लेता हूँ यहां से मैं अपना template जो by default मेरा template है जो इस पर मैं काम करता हूँ वो चूज कर लेता हूँ क्योंकि मैं इसमें अपना सारा चीज पहले सभी बना के रखा हुआ है तो मैं यहां पर चूज कर लेता हूँ अभी 2020 उसके ब मैं क्या करता हूं याँआ पे अपना 24 जो 54 याननी plot कर लेता हूं उसके बाद सब्सक्राइब हुआ मैं 34 Election का plot कर लेता हूं मैं यहां से command दूँगा डंगा WAAg्र देने के बाद हमारा वाल command चालू गया है उसके बाद मैं वाल सेंटरल लाइन लिक 설 कि의 फेस पे कर दूंगा ऊंके उसके बाद किया करूँगा यहां से अनकनेक्टेड में इसको कर दूंगा सिंपली जितने भी वाल होंगे उसकी हाइड फिर्स फ्लो तक की होगी उसके बाद मैं क्या करूँगा एक बार एहां पर Seoul LED करूंगा और mm में मैं इस mm आले पर click करता हूँ यहाँ पर mm लिखा हुआ है मैं क्या करता हूँ यहाँ पर fit and functional inch पर click कर देता हूँ इतना करने के बाद यहाँ पर 1 by 2 आ गया मतलब half तक दिखाएगा ओके कोई दिक्कत नहीं okay करता हूँ इसको भी मैं okay कर देता हूँ उसके बाद मैं फिर से command दूँगा WA यहाँ पर already apply है WA उसके बाद मैं एक बाद यहाँ पर click करूँगा और इसको लेकर क्या हूँगा आप देखें यहाँ पर जो मारा length है वो दिखा रहा है fit और inch में simple तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर देता हूँ 34 fit उसके बाद मैं इसको नीचे ले आऊँगा नीचे लाने के बाद मैं 60 fit दे दूँगा उसके बाद मैं यहाँ पर दे दूँगा 34 fit और उसके बाद मैं इसको उपर ले आऊँगा और इसमें लाकर के मिला दूँगा और उसके बाद मैं dimension दूँगा से चेक कर लूँगा कि क्या हमारा ये प्लान का जो चवद्धी है वो सही है कि नहीं तो simply मैं क्या करता हूँ करता हूँ दी आई करूँगा और उसके बाद यहां पर देखिए वाल सेंटर लिखा हुआ है इसको कोर फेस कर देंगे वो वाल के एकदम अंदर या बाहर आप पकड़ाओगे तो कोर फेस पर ही पकड़ेगा सिंपल मैं बाहर बाहर से डाइमेंशन ले लेता हूँ इसका और इसको उपर करता हूँ तो यह देखिए हमारा जो बाहरी डाइमेंशन है वो है चौतिस फीट नौ इंची तो मैं क्या करता हूँ इसको कर देता हूँ चौतिस फीट जो कि हमें चाहिए चौतिस फीट तो मै के बाद अब यहां पर देखिए हमारा जो प्लॉट का साइज है वह 60 फिट हो गया है सिंपल यह तो हमारा चौहदी تھा आब हम क्या करेंगे अंदर के लाइन को ड्रा करेंगे जो हमारे वाल है उसको ड्रा करेंगे जितने मैं हमें प्लान को बनाना है simple तो मैं क्या करता हूँ फिर से डबलू ये ले लेता हूँ यहाँ पर मैं सारे वाल को साड़े 4 इंच का ही रखूँगा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे 4.5 इंच का और 9 इंच का वाल 2 बना रखा है तो मैं 5.5 वाल को 4.5 इंच ही रखूँगा क्योंकि क्लाइन का काना भिया मुझे 9 इंच के वाल नहीं चाहिए जिसमें बहुत ज़्यदे इटे लग जाते हैं सिंपल तो मैं 4.5 इंच का वाल रखूँगा आप चाहो तो 9 इंच का रख सकते हो, सिंपल तो मैं क्या करता हूँ, rectangle लेने की बाद मैं इसपे क्लिक करूँगा और इसको मैं ऐसे खीज दूँगा खीजने के बात छोड़ देता हूँ, कोई dimensor नहीं दिया मैंने अब मुझे क्या करना है पीछे से 4 feet छोड़ना है बगल से 4 feet छोड़ना है देखते हैं कितना होता है तो मैं क्या करता हूँ DI कर लेता हूँ और यहां पर click करके यहां पर click कर देता हूँ एक बार यहां click करके यहां click कर देता हूँ simple इसको मैं 4 feet नहीं दूँगा मैं क्या करता हूँ एक बार di और करता हूँ और उसके बार यहां क्लिक करके यह देखिए हमारा जो plot size है फिलाल में जो अंदर हमें बनाना है उसका size है 22 feet 6 inch मुझे चाहिए 25 feet तो मैं इस बार इस valve पे click करूँगा और यहां पे मैं कर दूँगा 25 feet simple 25 feet करते ही देखिए यहां पे 4 feet 3 inch आ गया तो इस पकार से मुझे यहां पे calculate करना पड़ता कि कितना मैं छोड़ू कि यहां पे 25 feet आ जा है तो इसलिए मैंने 2 तरफ से 4 feet छोड़ दिया है और यहां पे मैंने 25 feet एक bag ले लिया तो यहां पे जितना भी छुटना होगा वो छ 34 मैं करता हूँ एक बार इस पर क्लिक करूँगा एक बार इस पर मैं 34 क्लिक के ओके कर लेता है तो यह हमारा plot ड्रा हो गया इस पकार से आप भी plot को ड्रा कर सकते हो अब बात आती है कि इसके अंदर हमें क्या-क्या चीजे बनाना है इसके अंदर जो client का मांग है वह है तीन bedroom चाहिए उसको with guest room मतलब दो room एक guest room चाहिए एक kitchen चाहिए एक toilet चाहिए एक living area चाहिए और एक stair और अगर हो सके तो उसको वारांदा चाहिए अगर नहीं मिलता है तो उसके पास आगे काफी जगह है जहां पर वह भी आपनी car और अपना वारांदा बना सकते हैं तो उन्हों ने कहा है कि मुझे सिफ तीन bedroom दे दीजिए तीन bedroom एक guest room के साथ मतलब दो bedroom और एक guest room एक kitchen और एक stair ट्वालेट और एक living area simple इतना चीज़े हमें बनाना है तो मैं क्या करता हूँ simply बना लेता हूँ तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सबसे पहले अपना दो प्लान बनाने से पहले मैं अपना यहाँ पे दिशा लिख लेता हूँ कि प्लाट की facing क्या है और हमें थोड़ा सा वास्तू को follow करना है ज्यादा नहीं करना है कि मैं उतना वास्तू को मानता नहीं हूँ बट अगर आप follow कर सकते हो तो जितना असों के follow करिए अगर नहीं हो पाता है तो जो प्लाट का facing है वो है west facing तो मैं यहाँ पर देता हूँ डबलू west simple इसको देता हूँ मैं east तो बिदम simple हो गया यहाँ पर मैं north देता हूँ और यह हो गया हमारा south अब इतना होने के बाद मैं क्या करता हूँ इन सब को एक साथ select कर लेता हूँ सेलेक्टरने के बाद इसको मैं कर दूँगा 5 mm का जो कि थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो देखने मसान होगा तो अब यहाँ पर देखिए अब हमारा जो west facing है और north east है जो कि पूजा का code है तो मैं यहाँ पर पूजा का room बना सकता हूँ बड़ पूजा का code कोई requirement नहीं है पूजा उनको अगर करना होगा तो उन्होंने बोला है मैं बाहर बनाऊँगा दो तीन चीज़े जो हैं वो अपने मन से करेंगे वो बाकी सारी चीज़ें हमें अपने से बना करके देना है तो ठीक है फटा फट कमड़े को बना लेते हैं उसके लिए मैं दूँगा wa wall, wall का command देने के बाद मैं एक बार यहां पर क्लिक करूँगा इसको यहां पर select कर लूँगा लिया करके मिला दिया, simple अब उसके बाद di dimension दूँगा, dimension देने के बाद मैं एक बार यहां पर क्लिक करूँगा और इसको मैं कर दूँगा अंदर करूँ गा और इसके लिक करके यहां पर कर दूंगा और उसके बाद मैं इसको दे दूंगा 12 फीट का सौरी 12 से सीपल यह हो गया 12 में क्षैशा हम हम देख लेते हैं यह 12 में 12 हुट शीट का अब कितना हुगा थो 12 का कमरा तो दो रूम हमने बना लिये हैं अब हमें बनाना है कीचन तो मैं बना लेता हूं यहां पर कीचन डबलू यह करता हूं कीचन का कोड यही आ रहा है तो मैं यहीं देता हूं वैसे तो कीचन होना चाहिए यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर तब भी कोई दिक्कत देता हूँ, चाड़े 7 feet का, और इसको मैं देता हूँ, चाड़े 6 feet, 6 feet, 6 inch का, अभी फिलाल में मैंने इतना दिया है, बाद में मैं इसको छोटा या बड़ा कर सकता हूँ, simply, इतना करने के बाद, मैं क्या करता हूँ, अब इधर कुछ नहीं बनाएंगे, फिलाल में कुछ भ डी आई करूँगा, डी आई करने के बाद मैं अंदर अंदर dimension दे देता हूँ, simple, यह हुआ, तो मैं इसको रख देता हूँ 11 feet, simple, और यहाँ पे 10 feet, यह काफी है मेरे लिए, फिलाल में, अभी मैं इसको भी छोटा बड़ा कर सकता हूँ, उसके बाद मैं बनाऊंगा यहाँ प कोड काउंसा है, तो कोड आता है, साउत और वेस्ट का, साउत और वेस्ट का जो कोड है, तो वो आता है, यहाँ पे तो हम यही पे, आगे के तरफ ही सीडी बना लेंगे, इस्टियर बना लेंगे, इस्टियर बनाने के लिए यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे इस्टियर को कर बाद इसको मैं यहां तक बढ़ा लेता हूं अभी मैं फिलाल में boundary wall को, boundary wall नहीं, boundary को draw कर रहा हूं, simple, तो यहां पे boundary पर यहां पर ले लेता हूं, और इसको मैं आगे तक ले आता हूं, simple, इतना करने के बाद, मैं एक line यहां दूँगा, एक बार ऐसे, एक बार ऐसे, और एक skip press करते हैं, skip press करने के बाद एक बार, ऐसे, simple, इतना करने के बाद, अब मैं यहाँ पर dimension दूँगा, di, एक बार इससे, इससे, क्लिक करते हैं, इससे, और इससे, यहाँ पर मैंने एक चीज आपको बताना, मैं भूल गया, कि यहाँ पर जो मैं riser मान के चल रहा हूं, वो मान के चल रहा हूं, 7 inch का, तो 7 inch का मान के चल रहा हूं, तो मेरा जो total step आएगा, जो floor की मेरी height होगी, एक floor के अंदर अंदर, वो होगा 10 feet का, तो 10 feet की हिसाब से, मेरा जो total step आ रहा है, वो आ रहा है, 19, तो मैं 19 step में अपना steer चड़ाँगा, अगर आप calculate करना चाओ, तो calculate कर सकते हो यहाँ पर 10 feet का मैं floor right मान के चल रहा हूं, तो मेरा 7 inch की हिसाब से आ रहा है, 19 step मैं यहाँ पर 19 step बनाऊँगा, अगर आपका कुछ और होगा, तो आपको 11 feet की हिसाब से calculate करना है, अगर आप riser 6 inch का देना चाते हो, तो 6 inch का दे दो, और अगर आप चाओ, तो यहाँ 7 inch का दे 2 inch का, यहाँ पर मैं floorby didi देता हूं, simple, इतना देने के बाद मैं इस सारे dimension को delete कर देता हूं, dimension को delete करने के बाद अब हम riser यहाँ पे draw करेंगे, riser को draw करने के लिए यहाँ पर मैं click करूंगा riser पे, और उसके बाद एक बार एक बार Kalis के मिला दूंगा, फिर एक बार यहाँ आपको कुछ और हो सकता है तो आपको क्या करना है यहां पर आकर के आपको 10 इंच का लिख देना है simple ज़िसे मैंने अभी लिखर उसके बाद आपको यहन आना ऐ और दस इंच का आपको यहां पर आफटिट दे देना है je ambitious मैं यहां पर दे देता हूं मैं भी कोई भी गिंती नहीं कर रहा हूं तो आप गिन करके बनाईएगा मैं मेरा जो आदत है ना हुआ है कि मैं फ़ले इस ट्रा कर लेता हूं उसके बाद मैं गिनता हूं कि विया कितने स्टेप का मैंने ड्रा किया है कितना स्टेप बनाया है उस 11 12 13 14 15 16 17 18 19 simply 19 इसी बहुत ही जल्दी बन गया यार बहुत ही जल्दी से वो गया कर दूंगा एक बार यहां की लिक करूंगा और ला करके यहां में मि स्क्राइब इतना मिलाने के बाद अब मैं यहां पर finish के option पहाऊंगा और अश्डेयर को एक बार औरКак finish कर दूँगा तो अब है स्क्राइब कर दो। और तो मेरा स्ज next करने के बाद यह देखिए थोड़ा सा बढ़ियाँ बन जाएगा मोन लिदिक इस्टेयर की बनाता हूं इतना करने के बाद हमारा इस्टेयर बन जुका है अब देखते हैं कि क्या मैंने जो गिंती किया था उससाब से स्टेप सही बने है कि नहीं उसके लिए हम लोग आएंग पर इस वाल को मैं यहां तक पुरा खीचने के बाद अब आप देखिए यहां पर हमारा वाल बन चुका है अब हमें क्या चाहिए देखते हैं क्या चीज़ें हमारे कमी हुई है कमी यह है कि हमने कीचन बना लिया दो रूम बना लिया एक रूम एक तीन रूम बना लिया एक लीविंग एरिया छोड़ दिया अभी हमें चाहिए एक ट्वाइलेट तो अब हम देख लेते हैं कोड कों सा आउं और इसको मैं यहां से एक बार खीष देता हूं, simple यहाँ खीषने के बाद उसका डैमेंशनिंगों का डिएatarए एक बार यहाँ एक बार यहाँ एक बार यहाँ और टेंगों आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा जो लंबाई चोड़ाई ह बहुत रहूं और 5.5-6 feet की और 5.5 feet का मैं इसको क्या करते हूं इसको देता हूं 5 feet का पांच feet का देने के बाद भी ये हमारा जो लंबाई है बहुत ही ज्यादा है तो मैं यहाँ पर डवलु ये देदूँगा command wall का उसके बाद मैं एक बार यहाँ पर click करके यहाँ पर दे दूँगा wall और उसके बाद मैं di करूँगा और इसके बीच में dimension दूँगा और यहाँ पर मैं gap दे दूँगा गर को जाना पड़ेगा तो मैं एक डूर यहाँ पर दूँगा जो कि backdoor का काम करेगा आप चाहो तो यहीं से निकल करके पीछे जा सकते हो पीछे गर आपको कोई काम है तो यहाँ से निकल के बाहर निकल सकते हो अगर कोई guest वैसा अगर यहाँ पर बैठा हुआ है तो अगर को ज्यादा चोटा हो गया हुमारा तो यहाँ पर देखिए साथ फिट दो इंच का बना है अगर हमें कोई भी ट्वालेट बनाना है तो इस ट्वालेट का साइज मिनिममम 30 स्कॉार फिट मतलब 30 स्कॉार फिट का आपको रखना पड़ेगा 30 स्कॉार फिट से कम का ना हो अगर 35 स्कॉार फिट का है 30 स्कॉार फिट से 5 स्कॉार फिट ज्यादा है सिंपर अब मैं क्या करता हूं इसको डिलीट कर देता हूं यहां से अब हमारा यह लिविंग एरिया तयार हो गया अब मैं एक वाल यहां पर देता हूं एक वाल यहां पर देने से फाइदा यह होगा कि द हों पर यह उतना करने के बाद मैं यहार लाई दीता हूं एक की वोग का rapid कर लेवल्से 14 इंच से 14 पर होगा मैं एसा मान के चल रहा हूं अगर न्सक्राइब लेबल से अधिक का रखना है तो यहां पर आप भिया और रख सकते हो तो मैं यहां पर 14 इंच यानी 7 इंच का राइजर मानके मैं दो दो इस टेप यहां पर दूगा बाहर की तरख दो इस सीक मिला दूँगा इसको लाकर किस से मिला दूना, simple, इतना करने के बाद मैंने इसको मिला दिया, अब यहाँ पे बरांदा बन चुका है, हमारा stair बन चुका है, अभी हमें stair के बीच की दूरी देखने ना है, भियाग मिल रहा है कि नहीं मिला, ऐसा तो नहीं काफी छोटा मिल ला है, यह 4 feet 3 inch मिल इसको मैं दे दूँगा साथ फिट का साथ 20.5 का किचन दूँगा मैं जो की लगबग में ठीक है बहुत ज्यादा छोटा नहीं है तो बहुत ज्यादा बड़ा भी नहीं है अब इतना करने के बाद हमारा जो घर का प्लान है वो तयार है अब हमें इसमें डोर और विन्डो लगा जेता हूं और मैं इसको कर डिफाल्ट यूज़ कर रहा हूं तो मैं यहां पर क्लिक कर के प्रीट का दोर यहां लगा देता हूं अब यहांी से आएगा यहीं बैठेगा यहीं पानी प्येगा चला जाएगा सिंब और एक तिनविक का गेट मैं अंदर ऑम अधर दंग की तरफ शर देता जाओ में अगर में किसमें अधर-से तरफ लगा देता हूं मना और एक मैं यहां पर लगा देता हूं लॉर टीनविक fakla यहां या भाइफ़ शच पारा और शचीन में और युर्ल किल cap तो मैंने यहां पर लगा दिया अब हमें लगाना है विंडो तो मैं यहां पर विंडो लगा देता हूं विंडो लगाने से पहले में क्या करता हूं इस वाल का कलर चेंज कर देता हूं वाल का कलर चेंज करने के लिए मैं क्लिक करूंगा एक बार वाल पर किसी भी वाल पर इस Cut Pattern का option है, Cut Pattern पे आने के बाद यहां पे Pattern में जाएंगे, Pattern में जाने के बाद एकदम उपर आपको मिलेगा Solid Fill का, मैं इसपे Click करूँगा, इसके बाद Color का option मिलेगा, इस Color पे आने के बाद यहां पे आपको चूज करना है Black, Red, Yellow, कोई भी कलर जो आपको पसंद हो, मैं Black चू इस प्रकार से आप अपने वाल को ब्लैक कर सकते हो जैसे थोड़ा सा हाइलाइट रहेगा और देखने में प्रजेंटेशन अच्छा लगेगा सिंपल इतना होने के बाद अब मैं दूंगा यहां पर विंडो डबलू एम देंगे कमांड विंडो का और बाई डिफाल जो विं बेट का सर होगा वह इधर की तरफ नहीं होगा इसलिए मैंने साउथ की तरफ और यह विंडो में नौर्थ की तरफ लगा रहा हूं जो विंडो जो हमारा बेट का सर होगा वह होगा हमारा इस्ट या वेस्ट की तरफ इसलिए मैंने विंडो यहां पर नहीं लगा जिंपल और इसके बाद मैं फ्रंट में देंगा क्योंकि यह necessarily क्योंकि यह तो द्राइंग रूम है और यसनियों में यहां पर शोंत की स्वा लगा करेंगा तो इसके लीए हम a और एक छोटा ऑ ne किचन में थोड़ा सा चौटा विंडो दूंगा और यहां पर मैं लगा देता हूं एक किचन में, सिंपल किचन में लगाने के बाद आप बाता है living area में, living area में लगाने के लिए यह चोटा सा विंडो में यहां लगा दूगा जिससे में कि वेल्टिनेशन हो जाएगा मैं सिंपल यहां पर क्लिक करता हूं तो अभी यह देखिए मारा विंडू लग चुका है हैं क्या करता हूं यहां पे एक रोसंदान लगा देता हूं रोसंदान लगाने के बाद अब यहां पर प्लान तयार है कि मैं उसक्ते हुं मैं यहां इसको खौन देता हूं। DR देने के बाद मैं एक छोटा सा धाई फिट का एक डोर यहां पर लगा देता हूं जिससे कि हमारा डोर भी लग जाएगा और लोगों को बाहर निखलने में कोई प्राब्लम भी नहीं होगा मैं इसको घुमा देता हूं इधर की तरफ है simple तो अब यहां पर देख सकते हो कि हमारा फ्लान तो लखभक में तयार है मुझे क्या करना इसमें कुछ फर्निचर लगाने है तो मैं इस पे क्लिक करता हूँ एक छोटा वाला कार ले देता हूँ जो की 2D में दिखेगा 3D कार नहीं है यह सिंपल अब मैं इसको लोड होने देता हूँ थोड़ा सा समय ले रहा है क्योंकि मैं लेटा आप थोड़ा स्लो है अब आप यहां पर देख सकते हूँ मेरा कार लोड हो गया तो मैं क्या गरता हूँ इस कार को लाकर के आगे लगा देता हूँ एक car को यहां लगा देते हैं, car को लगाने के बाद, अब फिर से मैं जाओंगा इस component अपर ले option पे और यहां पे load family पे क्लिक करूँगा, और इस folder से मैं बाहर निकलता हूं, एक बार मैं back करूँगा, बैक करने के बाद आप यहां पर देख सकते हो कि मेरे पास बहुत सारे furniture बहुत सारे चीजे पड़ी हुए हैं जिसको मुझे लगाना है तो मैं यूज कर सकता हूँ तो यहां पर मैं क्या करता हूँ, पहले sofa ले लेता हूँ, three-seater sofa ले लेता हूँ, उसके बाद मैं इस पर click करता हूँ, double click, double click करने के बाद यह जो sofa होगा, वो लगेगा यहां पर, simple, यह हमारा drawing room या कही है, तो guest room है, जिसमें मैं यह sofa लगा रहा हूँ, तो मैं यहां पर एक sofa यहां पर लगा देता हूँ, three-seater का, और यह एक sofa मैं यहां लगा देता हूँ, three-seater का, simple, इतना लगाने के बाए, अब मैं इसको थोड़ा सा यहां करता हूँ, और मैं इधर करता हूँ, तो अब यहां पर देख सकते हूं कि हमारा जो फाइल लग चुका है बड़ हमें यह चीज अच्छी नहीं लग रही है तो मैं क्या करता हूं इसको डिलीट कर देता हूं यहां से डिलीट करने के बाद मैं फिर से जाओंगा कंपोनेंट पर लोट फैमिली पर जाओंगा लोट मैं इस पर क्लिक करूंगा इस पर क्लिक करने के बाद अब आप यहां पर देखो कि मैंने इस सोफे को ले आया हूं अब मैं इसको यहां पर ऐसे लगा देता हूं एक सोफा मैं यहां लगाओंगा और एक सोफा मैं यहां लगा देंगा सिंपल अब आप देखो कि मेरा जो सो कर देता हूं और यह देखिए हमारा जो है टू सीटर सोफा बन चुका है सिंपल मैं क्या करता हूं इसको इधर से खीच लेता हूं और पीछे करता हूं और दौह से पीछे करके मैं इसको ले लेता हूं सिंपल यहां पर हमारा सोफा लग गया है अब इसके बाद हमें चाहिए यह निंग टेबल चोटे फैमिली के लिए और यह जो बाइड इफाल्स वर एक बाइड निल जाता है आपको रैविट में वह वाला डाइनिंग टेबल है तो मैं यह वह बाइड टेबल यूज करूंगा मैं इसको क्लिक करके ओपन कर लेता हूं करने के बाद हम यहां पर देख सकते हूं कि मनणा जो डाइनिंग टीबल हो आ गया है और मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूं इतना करने के बाद आप हमें चाहिए टौइलेट के लिए यहां पे सिरिंक वगरा तो मैं इस पर लगा देता हूँ कमोड भी चाहिए तो मैं ले लेता हूँ देखता हूँ लोड फैमली में जाता हूँ लोड फैमिली में जाने के बाद मैं इसको बैक करता हूँ एक बार बैक करने के बाद हमारा जो कमोड है वो देखी यहाँ पर है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और इसको मैं ओपें कर लेता हूँ ओपन करने के बाद अब यहां पे थुआ सा लोड लेका लोड लेने के बाद मैं इसको लगा दूंगा तो अब आप यहांपर देखसकते हो कि मारा Commode load तो हो गया है बर यहांपर नहीं लग रहा है तो अभी यह सम्हारा Commode lawn वेफ है तो अगर मैं इसको वाल के पास लाओंगा को देखी यहांप давай यहांपर दिह का रहा है भर जब भी मैं Commode को लगाता हूं तो मैं यह द्यoga में दे जो कि हिंदु धर्म के इसाफ से थोड़ा सा सही होना चाहिए थोड़ा सा वास्तू को फालन कर लेते हैं और जहां तक हो सकेगा करेंगे नहीं हो पाएगा तो बाती अलग है तो इसलिए मैंने यहां पर कर दिया है अब इसके बाद हमें चाहिए बेड तो मैं चलता हूं फिर यहां पर रखा हुआ है डबल बेड है तो मैं इसको क्लिक करूंगा ओपन कर लूँगा ओपन करने के बाद अब यहां पर थोड़ा सा लोड होगा तो अब देखे हमारा जो फरनीचर है या जो कि यह बेड है वो बेड हमारा लोड हो चुका है अब लोड होने के बाद अब तिरह बेट गए और इतना हो जाने के बाद अब हमें चाहीए कीचन पर हम फ्लेट फराम बनाना होगा तो फ्लेट फ़रा हम दो तरीके से बना सकते हैं यह थो फल फ्लोर से और मुझा करता हूं यहां पर सिफ टूडि प्लान देना है इसलिए मैं लाइन से दाइमेंशन देदेंगे तोपलेतफर्म देखे दो होता हाए एक तो होता है दो फिट का एक होता ठाए 17 का तो मैं यहां पे दोविधत काफ फ्लेटफर्म बनांगा सब दोविसका सकते हूं इसमें छोते जरू साज इतना करने के बाद इसको मैं डिलीट करता हूँ अब यह देखिए हमारा प्रेटफार्म तयार हो चुका है अब हमें यहां पर क्या करेंगे स्रिंक लगाएंगे और यहां पर मैं गयस चूला लगाऊंगा सिंपल तो यहां पर देखिए सिंक आ गया तो मैं इस पर क्लिक करता सिंपल जो गैस होता है गैस को मैं अधिक्तम सोचता हूँ या तो वेस्ट में हो या तो इस्ट में हो इसलिए मैंने यहां पर सिंक लगाया है और यहां पर मैं लगाऊंगा अपना चूला सिंपल मैं क्या करता हूं फिजाता हूं कंपोनेंट पे लोड फैमिली और इसको मै मैं और नीचे लाऊंगा और नीचे लाऊंगा और यहां पर देखिए कुक टॉप का एक आफसन आ रहा है तो यहां पर एक है और यहां पर गयस है तो मैं के करता हूं छोटा वाला लगा देता हूं इस पर double click करते हैं double click करने से यह automatically open हो जाएगा हमारे इस project में project में open होने के बाद मैं इसको यहां बिला करके लगा देता है simple आप देखिए हमारा जो चुला यह भी लग चुका है और यहां पर हमारा dining table लग चुका है यहां पर ट्वालेट का लग चुका है अब यह हमारा बरांदा रह जा है तो बरांदे में भी हम एक दो कुर्सी रख देते हैं कुर्सी लाने के लिए मैं component पर जाता हूं और मैं यहां पर आऊंगा सोफा पर डबल क्लिक करता हूं और यह वला जो furniture वला है मैं इसको उपेन कर लेता हूं सिंपल कुर्सी कोई भी रख देते हैं टूडी में सिर्फ दिखाना है मैं जितना अच्छा presentation बना सकते हैं बना लेते हैं सिंपल उसके बाद यहां पर लाकर के मैं इसको रख देता हू कि इसके बाद ना मैं इसको इस kоны पर लाओंगा और इसको घूमाओंगा थोड़ा स अब ही नहीं थोड़ा सा और गुमा लेते हैं इसको आइसे एग दो criticize एसे रखा रहेका तो लगेगा कि नहीं इसके बाद अब मैं क्या करता वो इसको ल आई करता हूं और यहां पर मैं प्लांटर लगा दूगा इतना जगा घराब यहां पर फिसको लगाने के बाद मैं यहां पे प्लांटर लगा ब्लांटर लगाने से थोड़ा सा देखने में प्लान अच्छा लगाने से नहीं हो ला इक वा Religion we पर जाना है और यहां पर by category पर जाकर करके मैं click करूंगा click करने के बाद आप यहां पर देखिए color का option बिला है इस color पर click करना है और यहां इसको black कर दिना है okay आपको अगर rate चाहिए तो आप rate भी कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं अगर line का वीर्ट आपको बढ़ाना है तो आप य okay करूंगा तो अब यहां पर आप देख सकते हैं कि मारा जो line है वो black हो चुका है और यहां पर दिखे यह भी line black हो चुका है simple इतना होने के बाद हम लोग क्या करेंगे ना हम लोग नहीं आप और मैं करूंगा तो हो गया हम लोग सही है थोड़ा सा तो अब मैं क्या करता हू यहां पर इас पर क्लिक करता हूं एक बार इस बैट पे right लिक करता हूँ override ग्राफिक्स पर जाते हैं overr cancellation पर जाने के बाद मैं category पर जाता हूं category पर जाने के बाद यहां पर एक option मिलेगा half tone का half tone का option क्लिक कर देते हैं उसके पाद apply करते हैं okay कर देंगे तो अब आप यह दे और यहां पर by category करेंगे और इसके बाद half tone पर जा करके apply okay और यहां पर एक बार इस पर क्लिक करेंगे यह रहा गया है हमारा इस पर फिर ग्राफिक्स पर by category और half tone और उसके बाद sorry इस पर क्लिक करते हैं okay okay यह हो गया अब हमारा car रहा गया है car पर भी क्लिक करेंगे उसके बाद मैं यहां पर by category और यहां पर मैं इसको भी outcome apply okay अब यहां पर आप देख सकते हो कि हमारा जो सारा furniture है वो हर tone में हो गया है अब मैं क्या करता हूँ इसका dimension डाल देते हैं तो dimension डालने के लिए मैं क्या जैसा कि इसकी लंबाई है 11 फिट और चोड़ाई है 12 फिट तो मैं क्या करता हूँ tx करूँगा और एक बार यहां क्लिक करूँगा और यहां पर लिकूँगा bed room इंटर करूँगा 12 फिट शरी 12 फिट 0 इंच दूँगा इंटू 11 फिट 0 इंच दूँगा इतना करने के बेड रूम इंटर करूँगा 11 फिट 0 इंच नहीं होगा यहां पर होगा 10 या फिर 11 इंच भी लिख सकते होगा तो मैं यहां पर लिख देता हूँ 10 इंच का इंटू 11 फिट 0 इंच का सिंपल एक बार इस पर क्लिक करेंगे और एक तरफ हम लागर कि इसको छोड़ देंगे यह हो गया हमारा दूसरा बेड़ू यह लिविंग अरिया है अभी मैंने लिविंग अरिया का डाइमेंशन नहीं दिया है तो मैं यहां पर लिख करता हूँ एक बार यहां किलिक करूँगा एक बार यहां और एक बार मैं यहां किलिक कर देता हूं सिंपल इतना करने के आप चाहो तो इसको डाइनिंग की तरह भी यूज कर सकते हो सिंपल लिविंग और डाइनिंग लिखने का मतलब मेरा सेम यही था तो मैं क्या करता हूँ 11 फिट 0 इंच इंटू 10 फिट 6 इंच तो देखो मेरा जो आदत है वो है कि मैं पहले चोड़ाई लिखता हूँ अगर आपको जो पसंद और पैयुट सबया हो I'm the खाने दने लिखता ने के बाद अब आते हैं कि इंटर करते हैं नागत बत नो इंटू 7 फिट एक इंच ते और इसको रखे जड़ा है कर देते हैं कि एग बार इसको नो फोड़ा साइब इधर कर देते हैं यह हो गया हमारा वाइलेट अब यहां पे देते हैं किचन किचन इसके बाद देते हैं सत इंच इंच-ई-ई- किपल बाद मैं किलिक कर देता हूं यह हमारा हमुग कीचन और यहां पी आते हैं ई decentralized यह तो कहीं है तो द्राइंग रों तो मैं क्या करता हूं ट्रायंग रूम में लिख देता हूं मैंक करता हूं द्रायंग रों मैं र То D इतना लिक दिया, लिक करके एक बार click करते हैं और इसको हम लोग थोड़ा सा बीछ में कर लेते हैं बीच में करने के बाद मैं इस पर click करता हूं और इसको मैं ला करके इसे लगं करते हूं simple ि एक हमारा ओगया drawing room अप आता है हमारा बात वदांदे का तो मैं di करता हूँ, di करने के बाद मैं यहाँ पर एक बार प्लिक करूँगा, यहाँ और एक बार यहाँ पर लिक करूँगा, तो मैं यहाँ पर देता हूँ, tx के बाद मैं देता हूँ, वरांदा देता हूँ, उसके बाद मैं लिखता हूँ, 6 feet 0 inch into 9 feet 11 inch, simple, यह हमारा हो गया वरांदा अब कोई मेरे साब से कोई भी जगह छूटा नहीं है अब यहाँ पर दिखा देता हूं आप कि दिखाएंगे क्लाइन को फिर क्लाइन बताएगा फिर मैं उसको चेंज करूंगा इस पकार से प्लान को बनाते हैं और जब वर्टिंग जाता है तो उसमें हम dimension को लिख करके देते हैं जिससे actual जैसे मैंने यहां पर आधा इंच का गैप किया हुआ है दस लिखा हुआ है तो वो सब चीजे client को पता चल जाती है कि आच यह आधा इंची का गैप है इसमें तो आधा इंची यहां से पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद हम यहां पर देंगे 2.5 mm, इंटर, इंटर करने के बाद अब आप यहां पर देख सकते हों कि मारा नंबर थोड़ा सा बड़ा हो गया है, जिससे कि हम यह दिखेगा, और यह 4 feet 3 inch का है, तो हम यहां पर TX देंगे, और हम लोग यहां पर लिखेंगे, 4 feet 3, sorry, 3 inch wide, wide, side open, simple, इतना करने के बाद हम इसको ना थोड़ा सा घुमा देते हैं, sorry, दो बार skip करते हैं, और इसको हम लोग थोड़ा सा घुमा देंगे, घुमा करके इसको यहां रख देंगे, और इसी का हम लोग एक copy बना लेंगे, इसको उठाएंगे, और ला करके इसको हम लोग यहां रख देंगे, और यहां पर लिख देंगे, 4 feet wide, यह जो 4 feet 3 inch है, इसको हम लोग यहां पर 4 feet कर देंगे, इसको 0 कर सकते हैं, या तो इसको हम लोग खटा सकते हैं, simple, यह देखिए हमारा 4 feet wide हो गया, अब यहां पर आएं चार फिट वाइट रियर उपन है यह होगा हमारा चार फिट फाइट प्रेयर उपन होगा अभी अब आप देखो तो यहां पे यह जो टेक्स्ट लिखा हुआ है कापी छोटा है मैं क्या करता हूं एक बार इस पर क्लिक करता हूं किसी एक पर उसके बाद अर्पर जाएंगे और यहां पे visible View जो है न इस पर हम लोग क्लिक कर देंगे इसके क्लिक करने के बाद आद यह देखे सारे टेक्ष्य स्लेक्ट हो गए इसके बाद हम लोग 2% करेंगे और 3.5 mm का हम लोगit इसको कर देंगा इसे हमारे सारे टेट को बढ़ा हो जाने के बाद में क्या करता हूँ अब यहां पर देते हैं मैं लोगेट तो मैं इसको cut कर देता हूँ एक बार यहां से एक बार घ्ला सा cut करता हूँ और यह हम दें गए यहां पे 10 sich 10 उस्छिण का घेड देंघे 10 उस्छिण में आराम से कार मेरे साथ है चली जाएगी इस पर क्लिक करके read कर देंगे wa देंगे और यहाँ पर हमें basically column लगाना चाहिए but मैं आपर देदूंगा 9 inch का wall simple लगना तो column चाहिए but मैं यहाँ आपर 9 inch का wall देता हूँ simply 9 inch लगा देता हूँ इसको मैं एक बार skip करूंगा एक बार यहाँ कीड करूंगा इसको skip करके मैं आपको दे द्वन 9 inch का simple यह हमारा wall का pillar बन गया जिसे जो gate का pillar होता है वह फिर L a ही करेंगे और एक लाइन यहाँ किड करेंगे एक लाइन यहाँ लगा देंगे यहाँ किलिक करेंगे यहाँ मिल्य को यहाँ हख़ा को गत्राइब करने के बाद यह वहाँ हिदेन लाइन हो जाए गा individ सिंपल यहां पर लिख देते हैं गेट यह हमारा गेट हो गया इसको मैं भी 3.5 mm का कर देता हूं यह थोड़ा बढ़ा हो जागा सॉरी अभी बार नहीं यह 3.5 mm थोड़ा से बढ़ा हो गया इतना होने के बाद हम लाई करेंगे और इसको लाकर के यहां तक एक लाइन कीज दे के बाद अब मैं क्या करता हूं यहां पर इसको भी बढ़ा करके 3.5 mm का कर देता हूं सिंपल यह रेकिए हो गया इतना हो जाने के बाद हम क्या करेंगे अपना फॉर्मेट लगाएंगे आपके पास जो भी फॉर्मेट हो लगा दीजिएगा एक मैं GD करूंगा कमांड देत करिए लाइटिंग पर जाएए और यहां पर आपको सेडो का आपसन मिलता है आपको इसको कम करना है कम करने के बाद इस पर अपलाई करना है जैसे आप अपलाई करते हो तो आप यहां पर देखो कि आपको एक सैडो का आपसन यहां पर दिख रहा है जो की परचाही बन रह लगता है हमें यह हमारा प्लान इसको थोड़ सक्कीश है अगर आप इसको इसको र्यालिस्टी इस्rica हैं तो यहाँ पर इसको लिवम विदी खेगई हैं है आप इसको कलें भूल भी बना सकते हों मैं सामद यह best है तो आप जाओ तो इस पकार से अपना प्लान बना सकते हो और यह था प्लान आज का 34 बाई 25 का प्लान था हमारा तो मुझे आसा कि बाप समझगे होगे तो बस आज के वीडियो के लिए इतना ही टाटा बाई बाई मिलते हैं आप नेक्ट वीडियो में